नमस्ते फ्रेंट्स, इंडियन ट्रेजरी आफ विजडम में आप सब का स्वागत है यहाँ हम अब्जर्व और अनलाईज करते हैं एंशेंट इंडियन स्टोरीज और स्क्रिप्चर्स को उनमें मैंशेंड की गई सिंबल्स को और ओल्ड इंडियन रिच्वल्स को तो आईए देखते हैं कि इन सब में हमें क्या नॉलेज और विजडम चुपा हुआ मिलता है तो चलते हैं अनगिनत इंशेंट स्टोरीज और स्क्रिप्चर्स के सेग्मेंट में और पता लगाते हैं कि स्टोरी के पीछे क्या है इस स्टोरी के तीन में इन कैरेक्टर्स है ये है भगवान शिव जो हिंदूइजम के सुप्रीम गॉड्स में से एक है जिनने डिस्ट्रार और ट्रांस्फॉर्मर माना जाता है ये है देवी पार्वती जो शिव भगवान की पत्नी है ये देवी रिप्रेजन करती है फर्टिलिटी, डिवोशन और पावर को और ये है भगवान गनेश जो इन दोनों के संतान है ये बुद्धी को रिप्रेजन करते है याने गौड अफ विजडम और इन्हें विगनहर्ता माना जाता है ये स्टोरी हमें कई सारे पुरानों में मेंशन की हुई मिलती है और इसके कई सारे वर्जन्स है तो इसलिए हम इस स्टोरी के डीटेल्स को इग्नोर करेंगे और एकदम शॉर्ट में स्टोरी को बताएंगे तो आईए स्टार्ट करते है भगवान शिव अकसर अपने काम मे बहुत busy हुआ करते थे और काम के चलते कई दुनों तक गर से दूर रहते थे देवी पार्वती को घर में बहुत अकेला पन मैसूस होता था और उन्हें अक्सर घर में काफी insecure feel होता था एक दिन नहाते वक्त देवी पार्वती को एक संतान पाने की इच्छा होती है नहाते वक्त निकले हुए अपने शरीर के मेल से वो एक बच्चे का आकार बनाती है और उसमें जान डाल देती है वो बच्चा जीवित हो जाता है और देवी पार्वती उसे अपना बेटा मानकर बहुत प्यार करती है और अपने साथ रखती है एक दिन देवी पार्वती नहाने जाती है और अपने बेटे को दर्वाजे पर पहरा देने को कहती है पहरा देते वक अचानक उस समय शिव भगवान आ जाते है देवी पारवती से मिलने अपनी मा को दिये हुए कमिट्मेंट के हिसाब से वो शिव भगवान को भी अंदर जाने की इजाज़त नहीं देता शिव भगवान अपने बेटे को पहचानते नहीं है और बहुत कोशिश करने पर भी जब वो बच्चा उन्हें अंदर नहीं जाने देता है तो उन्हें बहुत गुस्सा आ जाता है और गुस्से में वो अपना त्रिशूल निकालते है और उस बच्चे का सर धड़ से अलग कर देते है परवती देवी को जैसे ही समझ में आता है कि उनका बेटा अब जिन्दा नहीं रहा वो बहुत रोने लगती है और शिव भगवान को उनके बेटे को जीवित करने को खहती है भगवान शिव को रियलाइज होता है कि उनसे बहुत बड़ी गलती हो गई है और वो अपने गनों को मतला अपने लोगों को जंगल में भेज देते हैं कोई दूसरा सिर ढूंट के लाने के लिए उन गनों को जंगलों में एक हाती का बच्चा मिल जाता है और वो उस हाती के बच्चे का सिर काट कर शिव भगवान के पास में लेके आते हैं फिर भगवान शिव उस हाती के सिर को अपने बेटे के बॉड़ी पर लगा देते हैं और उनका बेटा फिर से जीवित हो जाता है अपने बेटे को जीवित करने के बाद भगवान शिव अपने बेटे को अपने गनों का हैड डिकलेर कर देते हैं मतलब गन पती और यही हमारी स्टोरी खतम हो जाती है दोस्तों इससे पहले भी आपने कई बार ये स्टोरी पढ़ी होगी या सुनी होगी लेकिन क्या ये स्टोरी आपको थोड़ी अजीब नहीं लगती क्यों भगवान शिव जो सबसे सुप्रीम है सब कुछ जानते है अपने ही बेटे को पहचान नहीं पाए क्यों उन्होंने गनेश के असली सिर को वापस नहीं लगाया और उसके जगे हाती का सिर लगा दिया अगर मान भी लिया जाए कि असली सिर डैमेज हो गया था पूरी तरीके से तो किसी और यूमन का सिर क्यों नहीं लगाया चली एनलाईज करते हैं पहले अम элемfive heaven कि बाद करते है आपने पहले भी काफी बार पढ़ा होगा या सुना होगा कि गनेश बगवान का elephant head symbolize करता है intelligence और wisdom को एक elephant head के बड़े कान symbolize करते है good listener को छोटा मूँ symbolize होता है कम बात करना, सून्ड symbol होता है efficiency का एक्सेक्टर एक्सेक्टर इन symbolism के बारे में आपने पढ़ा होगा काफी बार, बट ये symbolism क्यों है और हाती का ही सिर Q use किया गया है symbol के तौर पे इसके पीछे actually scientific reasons है, एक हाती का brain सारे land mammals में सबसे बड़ा होता है, हाती के brain का hippocampus बहुत developed होता है और उसका cerebral cortex भी बहुत बड़ा होता है, और in fact उनके brain में neurons और synapses भी उतने ही पाए जाते है जितने के human brains में होता है इसलिए elephants काफी intelligent और काफी अच्छे problem solvers होते है इसलिए elephant head को knowledge और wisdom का symbol माना गया है बट इस elephant head का story के साथ में क्या सम्मन्द है चलिए पता लगाते है सारे events को एक order में देखते है पहला event जब पारवती देवी गनेश को अपने body पर के male से बनाती है अब fertility के aspect से देखे तो पारवती के body से गनेश पैदा होना इसको दर्शाता है कि कोई भी बच्चा हमेशे अपने मा के body से ही पैदा होता है बट हम अगर गोर से देखे तो गनेश उनके body के male से पैदा हुआ है ये एक broader concept की तरफ दर्शाता है जो देवी पारवती के दूसरे रूप strength और power से संबन रखता है किसी भी इंसान के पास जादा power आ जाने पे उसका ego और ignorance बढ़ने लगता है इस पैरलली बढ़ने वाले ego या ignorance को body का male बताया गया है अब हमारे दूसरे event में शिव भगवान male से बने हुए उस बच्चे का सिर काट देते है शिव भगवान को scriptures में कहा जाता है कि वो destroyer है याने के destruction के देवता और transformer भी है यहाँ शिव भगवान actually represent करते है inner consciousness को शिव का उस बच्चे का सिर काट देना दिखाता है कि कैसे एक इंसान के inner consciousness से ego और ignorance को destroy किया जा सकता है अब हमारे third event जहाँ शिव भगवान हाती का सिर उस बच्चे पर लगा देते हैं उनके दूसरे रूप transformer को दर्शाता है exactly जैसे inner consciousness से ego और ignorance transform या replace होता है knowledge और wisdom से जिसका symbol है elephant head अब हमारे चौते और आकरे event को भी समझते हैं यहाँ शिव भगवान अपने बेटे को अपने लोगों का head मतलब अपने गनों का head गनपती डिकलर कर देते हैं अब इस event को हम अगर social point of view से देखे तो अकसर एक बाप अपने पास जो भी property होता है जैसे कि business या फिर घर अपने बेटे के नाम कर देता है उसी तरीके से शिव भगवान के पास एक ही property होता है जो कि उनके गन होते है तो वो उनके बेटे को उन गनों का head बना देते है बट क्या ये event सिर्फ इतना ही दर्शाता है थोड़ा और broader way में देखते हैं गन का मतलब English में होता है group और पती का मतलब होता है leader तो गनपती का actual meaning हुआ group leader और एक group leader वही बनता है जिसमें knowledge और wisdom होता है याने के elephant head और एक group leader लोगों के काम में आने वाली मुश्किलों को भी दूर करता है और उनके सारे problems resolve करता है इसलिए गनपती को विगन हरता या फिर विगनेश्वरा कहते हैं याने के problem solver तो दोस्तों स्टोरी के पीछे हमें क्या मिला इस स्टोरी में hidden meaning ये है कि एक इंसान को जब power दिया जाता है तो उसमें ego और ignorance बढ़ जाने के chance होते है और उस power का अच्छा इस्तमाल कर सकते है For example, Amit एक company में बहुत मेहनच से काम कर रहा होता है एक दिन उसे उसकी company काफी अच्छा promotion दे देती है और उसे team leader बना देती है बट team leader बनते ही अच्छनक Amit का attitude अपने teammates के प्रती change हो जाता है और उसमें एक घमंड आ जाता है धिरे-धिरे Amit के team का performance डाउन हो जाता है और उसे इसके लिए अपने senior से काफी डाट भी खानी पड़ती है अब Amit को अपने गलती का एसास होता है और वो अपने inner consciousness से सोच कर अपना ego हटा देता है और अपने सालों के knowledge और होश्यारी से वो अपने teammates की help करता है और उनके obstacles दूर करता है और एक problem solver बन जाता है इसी तरह Amit सही माइने में एक true leader बन जाता है याने के गणपती तो friends अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो इस video को like करे आपको ये video कैसा लगा ये हमें comment section में बताए शेर करें अपने family और friends के साथ और ऐसे interesting videos देखने के लिए subscribe करें हमारे channel को finally, thank you for watching